Sir money in the bank 2024 event अब खत्म हो चुका है एंड I know आपके मन में बहुत सारे क्वेश्चंस इससे रिलेटेड, ये क्यों हुआ वो क्यों हुआ, तो जो भी क्वेश्चंस है, जितने भी क्वेश्चंस है, सबके आंसर्स आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। तो टेंशन तो लेनी नहीं होती जिंदगी में बिल्कुल भी। और हम स्टार्ट उसी फ्लो में करेंगे जिस तरह हमें मैचेस देखने को मिले इस इवेंट में। सर पहला मैच तो हुआ the men's money in the bank ladder match, जो कि मुझे पर्सनल तो काफी पसंद आया। और अच्छी बात है कि पिछले कुछ सालों से सारे money in the bank matches मजेदार ही जा रहे हैं। इसमें भी हमें काफी सारे कूल स्पॉट्स और स्केरी मोमेंट्स भी देखने को मिले। बट हाँ, एट the end हमारे Scottish warrior Drew McIntyre finally कुछ तो जीत ही गए। बाद में जो हुआ उनके साथ वो तो चलो बाद की बात है ना, बाद में बात करते हैं उसके बारे में। लेकिन अच्छा लगा मुझे उस टाइम पे देख के कि यार ड्रू के पास कुछ तो आया, बेचारे हारे ही जा रहे हैं लगातार यार इतने टाइम से। अब वो तो जीत गए थे इस मैच में, तो यहाँ से आपका एक ही क्वेश्चन होगा कि यार बाकियों की डायरेक्शन तो फिर भी क्लियर लग रही कि एलए नाइट जैसे हैं तो उनकी फ्यूड हमें लोगन पॉल के अगेंस्ट देखने को मिलेगी समर स्लैम के लिए, ड्रू की पंक के साथ चल रही है, कार्मेलो और अंड्राडे तो इतने इंपॉर्टेंट है नहीं तो उनको छोड़ो, चैड गेबल कहीं ना कहीं किसी तरह से वाइट सिक्स के साथ इंक्लूडेड है। बट जे ऊसो का क्या, wwe ने पूरा ये वाला मैच इनके अराउंड बिल्ड किया था, पोस्टर बॉय बनाया था यार इन्हें money in the bank 2024 का। सबसे पहले अनाउंसमेंट भी इन्होंने की थी कि भाई money in the bank match में मैं कंपीट करने वाला हूं और ये मेरा नेक्स्ट टारगेट होने वाला है। और अब वो चीज हार चुके हैं तो डेफिनेटली उनके लिए काफी दिक्कत की बात है। तो अब वो आगे क्या करने वाले हैं, उनकी नेक्स्ट स्टोरी लाइन चलेगी किसके अगेंस्ट। तो फिलहाल तो रूमर्स के अकॉर्डिंग यही सुनने में आया है कि जे ऊसो हो सकता है कि ब्लड लाइन वाली स्टोरी में इन्वॉल्व होना अब शुरू हो जाए। एज you all know, अब तो भाई क्लियर ही हो चुका है कि सोलो सिकोआ रोमन रेंस के कंप्लीटली अगेंस्ट जा चुके हैं, खुद को ट्राइबल चीफ बना चुके हैं, मान चुके हैं और उन्होंने अपने अंटर चपंटर जोड़ के एक न्यू ब्लड लाइन फॉर्म कर दी है। अब उनके अगेंस्ट जाना है तो रोमन रेंस को भी बंदे चाहिए और उनको ऐवे कोई टुच्चू पुच्चू बंदे नहीं चाहिए, उनको भी अपने फैमिली मेंबर चाहिए, जो कि यार ऑब्वियसली ब्लड लाइन के ओरिजिनल मेंबर जे ऊसो और जिमी ऊसो ही होने चाहिए। बाकी देखते हैं और कौन आ सकता है। एंड हाँ, एक और क्वेश्चन हो सकता है आपके मन में इस मैच से रिलेटेड, यार एजे ली तो आई नहीं, काफी सारे रूमर्स आ रहे थे कि यार एजे ली हमें इस मैच में देखने को मिल सकती है, वो कन्फ्रंट कर सकती है, कॉस्ट करवा सकती है ड्रू मैकिंटायर को मैच, बट ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। तो ऐसा क्यों नहीं हुआ, सीएम पंक ने इस पे थोड़ी सी क्लैरिफिकेशन दी जब उनसे प्रेस कॉन्फ्रेंस में पूछा गया था। तो सीएम पंक ने इस पे कहा कि यार मैं नेवर से नेवर नहीं बोलूंगा क्योंकि मैं फॉल्स होप्स नहीं देना चाहता हूं सबको, जो भी आप देखना चाहते हो ये एजे ली पे डिपेंड करती है। वैसे वो अपने सारे कामों में अच्छे से लगी हुई है, उनका मन तो नहीं वापस आने का, लेकिन एक टाइम पे मेरा भी कहा मन था, कभी अगर स्टार्स अलाइन हुए तो हो जाएंगे, नहीं हुए तब भी क्या ही है। I hope आपको सब अब क्लियर हो गया होगा। इससे नेक्स्ट मैच हमें देखने को मिला Sami Zayn versus Bron Breakker का फॉर द इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप, जो कि यार मुझे काफी बढ़िया मैच लगा था। हाँ, शायद ही उतना स्टैंड आउट ना कर पाए बाकी सारे मैचेस जो हमें देखने को मिले उस सब में, क्योंकि शॉक फैक्टर इतना नहीं था इसमें। और एट लास्ट सैमी ज़ेन ने रिटेन कर ली वही अपनी टाइटल, जो कि यार देखने में काफी इंपॉसिबल सी चीज लग रही थी। ब्रॉन ब्रेकर यार इतने खतरनाक सुपरस्टार क्लीन हारे हैं, और हाँ उनके क्लीन हारने से एक स्ट्रीक भी उनकी खत्म हो गई है जो कि उनकी नाइन मंथ से चल रही थी, वो एक भी सिंगल्स मैच क्लीन नहीं हारे थे। और हाँ, आप ये बिल्कुल मत समझना इस मैच से कि ब्रॉन ब्रेकर टाइटल पिक्चर से ऑफ जा चुके हैं, अभी वो सैमी ज़ेन के अराउंड ही रहने वाले हैं। और हो सकता है कि wwe समर स्लैम के लिए एक फैटल फोर वे मैच बुक करे जिसमें कि शेमस और लुडविग काइजर भी इन्वॉल्व हो। अभी पक्का नहीं है लेकिन होने को हो सकता है। इसके अलावा तो कुछ भी सामने नहीं आया इस मैच के बाद। पर हाँ, इससे जो नेक्स्ट चीज हुई money in the bank में, वहां से तो भर भर के चीजें सामने आई हैं। हो ऑब्वियसली ये बात है हमारे चाइल्डहुड हीरो John Cena के रिटायरमेंट की। देखो यार, मुझे काफी बुरा लगा था जब John Cena ने अनाउंसमेंट की थी, मतलब बंदे ने रिटर्न किया हम सबको सैड फील करवाने के लिए, लेकिन अब आपको सैड फील करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, क्योंकि John Cena जाने नहीं वाले, वो आने वाले। फिलहाल आप ये सोचो, क्योंकि जैसा कि उन्होंने बोला कि वो रिटायर हो रहे हैं, लेकिन वो एकदम से एक मैच रेसल करके रिटायर नहीं हो रहे हैं। रेसलमेनिया 41 उनकी लास्ट रेसलमेनिया होने वाली है, बट ऐसा नहीं कि भाई वो लास्ट इवेंट होगा या लास्ट मैच होगा उनका। वो अगले साल जनवरी से लेके दिसंबर तक कंपीट करने वाले हैं wwe रिंग में, लेकिन जैसे ही पूरा साल खत्म हो जाएगा वो wwe से कंप्लीटली चले जाएंगे। और उन्होंने ये चीज बिल्कुल क्लियर कर दी है कि जब ये टूर खत्म हो जाएगा तो वो कभी वापस नहीं आने वाले इन रिंग कॉम्पिटिशन के लिए। उसके बाद John Cena हमें सूट और टाई में देखने को मिलेंगे बढ़िया प्रॉपर तरीके से। तो हाँ, बुरा लगा, लेकिन इस बात का अच्छा भी लगा कि अगले पूरे साल में हमें John Cena देखने को मिलेंगे। और बाकी कुछ होना हो भाई, बस तीन चीजें चाहिए ही चाहिए मुझे John Cena के इस लास्ट रिटायरमेंट टूर में। दूसरा उनका match with Randy Orton, and तीसरी चीज की वो 17 टाइम्स वर्ल्ड चैंपियन बन के निकले। और मोस्ट प्रोबेबली अब ये चीज देखने को मिल सकती है हमें। मैं काफी एक्साइटेड हूँ, उसमें मैं डेडिकेटेड वीडियो भी लेके आऊंगा, शायद कल ही ले आऊं, क्योंकि इसके रिलेटेड तो काफी कुछ है मेरे पास बात करने के लिए और काफी इंटरेस्टिंग भी। फिलहाल आगे चीजें बताता हूं मैं आपको। नेक्स्ट मैच हमें देखने को मिला था Damian Priest versus Seth freaking Rollins का for the world heavyweight championship, जो कि मैच काफी बढ़िया था। हाँ, डेमियन प्रीस्ट से बॉच हुआ एक मोमेंट पे, लेकिन यार आई थिंक वो कंकस्ड हो गए थे उस टाइम पे, I don't know, लेकिन बढ़िया मैच दिया यार, हमें उस चीज के लिए याद रखना चाहिए उन्हें। और भाई Drew McIntyre ने तो इस मैच में हिस्ट्री ही क्रिएट कर दी। आज तक एक भी money in the bank ऐसी नहीं गई है और एक भी money in the bank winner नहीं रहा है जिसने कि सेम इवेंट में ब्रीफकेस जीता हो और उसी सेम इवेंट में कैश इन करके हार भी गया हो। wwe ने बहुत ही ज्यादा हीट अप कर दिया यार चीज। I know काफी लोगों को पसंद नहीं आई ये चीज की यार इससे अच्छा आप किसी और सुपरस्टार को जिता देते, बाकी सुपरस्टार्स भी डिजर्विंग थे। ड्रू और पंक की राइवलरी तो ऑलरेडी इतनी ज्यादा हीटेड अप थी, जरूरत क्या थी सारी भसड़ मचाने की। बट मुझे ये चीज बिल्कुल भी बुरी नहीं लगी। तो यार देखो, इसी साल money in the bank cash in से एक बंदा चैंपियन बन चुका है। बार बार कैश इन से चैंपियन बने बंदा, वो मजा सा नहीं आता है। अब क्योंकि रेसलमेनिया में कैश इन हुआ है भाई, आज कैश इन हो जाता है दो तीन महीने के गैप पे, तो फिर समझ रहे हो आप। तो अब ये प्रॉब्लम तो नहीं रहेगी पूरे साल के लिए। और हाँ, अगर आपके मन में भी ये क्वेश्चन आ रहा है कि यार wwe ने ऐसा किया क्यों, ड्रू और पंक की राइवलरी तो ऑलरेडी इतनी ज्यादा हीटेड अप थी, wwe को इससे भी बड़ी चीज करनी थी कि इन दो बंदों के बीच तो हीटेड है ही चीजें, लेकिन तीसरा बंदा भी इन्वॉल्व हो जाए जो कि काफी टाइम से आउट ऑफ पिक्चर था, and he was Seth freaking Rollins. क्योंकि आप सबको पता ही है सीएम पंक ने सिर्फ ड्रू को कॉस्ट नहीं करवाया है मैच, लेकिन उन्होंने सेथ रॉलिंस को भी कॉस्ट करवा दिया ये मैच। और आपको तो पता ही है ये दोनों कितने अच्छे दोस्त है भाई। जब भी ये ट्रिपल थ्रेट मैच होगा, इतना भयंकर मैच होगा, क्या ही बताऊं मैं। खैर फिलहाल इससे नेक्स्ट मैच की तरफ मैं चलता हूं, जो कि हुआ women's money in the bank ladder match, जो कि again one of the best MITB matches था वुमेन वाला। I know कुछ वॉचेस हुए बीच में, जैसे लायरा वेलकायरी ने थोड़ा सा वॉच कर दिया, जोई स्टार्क अपनी हेड पे गिर गई थी, लेकिन अगर इतना अच्छा मैच कोई दे रहा है तो फिर ये छोटे मोटे वॉचेस अवॉइड किए जा सकते हैं। And yes, at last Tiffany Stratton ने जीत लिया ये money in the bank briefcase. और इनके बारे में बस ये सामने आ रहा है कि पहले तो वो अपने ब्रीफकेस को कस्टमाइज करेंगी, शायद बेबी पिंक कलर दे दे। और मुझे ये भी नहीं लगता कि टिफनी स्ट्रैटन जल्दी कैश इन करेंगी। आई थिंक वो काफी लंबे टाइम तक होल्ड करने वाली इस ब्रीफकेस को और वो टीज करती रहेंगी, जो कि सही चीज भी है यार। अगर वो एकदम से जीत गई ना तो उनका इयो स्काई वाला हाल हो जाएगा। चैंपियन तो बनेंगी लेकिन हाइप उतनी जनरेट कर पाएंगी जितनी कि वो तब हाइप जनरेट कर पाएंगी जब उनके पास MITB होगा। तो आई होप आप समझ गए होंगे। एंड अब बिल्कुल money in the bank के लास्ट मैच पे आ जाता हूं मैं, जो कि हमारा मेन इवेंट था। एंड मेरे अकॉर्डिंग तो वो मेन इवेंट होना नहीं चाहिए था, ये मैच पहले करवा देती WWE world title match last में करवाती, लेकिन चलो हो गया जो हो गया। अब देखो इस मैच में कोडी रोड्स पिन हो चुके हैं, बहुत ही ईजी है गेस करना, ज्यादा सोचने की भी जरूरत नहीं है। wwe को सोलो सिकोआ को बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग दिखाना था, ब्लड लाइन फैक्शन को और ज्यादा स्ट्रॉन्ग दिखाना था, इसलिए उन्होंने ये चीज की। और इससे कोडी और सोलो का मैच भी वो सेट कर सकते हैं फॉर समर स्लैम 2024। हाँ, जिससे एक चीज बुरी हुई कि यार कोडी और रैंडी ऑर्टन का मैच तो नहीं हो रहा समर स्लैम में अब। और हाँ, यहाँ से wwe ने एक और चीज सेट कर दी है, जब इन दोनों का मैच समर स्लैम में होगा तो रोमन रेंस का हमें एक सरप्राइजिंग शॉकिंग रिटर्न डेफिनेटली देखने को मिल सकता है, जब वो पॉल हेमन के साथ वापस आएंगे और एक ब्लड लाइन सिविल वॉर वाली सिचुएशन क्रिएट हो जाएगी दोबारा से। और हाँ, अगर आपका क्वेश्चन है कि रोमन रेंस इस मैच में क्यों नहीं आए, तो रोमन रेंस के फादर सीका अनोय का फ्यूनरल भी शायद सेम डे पे ही था, तो ऑब्वियसली रोमन रेंस को वहां प्रेजेंट होना बहुत ही ज्यादा जरूरी था। अब इतनी बड़ी मिस हैपनिंग हुई उनकी फैमिली में, तो डेफिनेटली अभी तो वो रिटर्न कर नहीं सकते थे। ऑल्दो शायद पहले उनके प्लान्स हो भी money inthe bank में रिटर्न करने के, क्योंकि wwe ने कहीं ना कहीं स्टोरी तो उसी तरह फ्लो में चलाई हुई थी, लेकिन अब कुछ टाइम पहले ही चीज हुई है, डेफिनेटली wwe को प्लान्स में चेंजेस करने थे। हो सकता है समर स्लैम से पहले वो किसी स्मैकडाउन के एपिसोड पे वापस आ जाएं, और अगर ऐसा नहीं होता तो फिर तो समर स्लैम इवेंट ही बच रहा है, क्योंकि सेकंड बिगेस्ट इवेंट होता है wwe का। डेफिनेटली कहीं नहीं आया तो वहां तो वो जरूर आए जाएंगे और मजा बहुत आएगा, क्योंकि मैं बहुत इंटरेस्टेड हूं अब देखने के लिए कि real tribal chief, fake tribal chief और उसके अंटर चपंटर को कैसे मजा जगाते हैं। So that's it, I hope आपको सारी चीजें अब क्लियर हो गई होंगी money in the bank से रिलेटेड कि आगे अब क्या होने वाला है। फिर भी अगर कुछ क्वेश्चंस रह गए तो यार कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, मैं आपका खुद से रिप्लाई कर दूंगा। बाकी अगर आपको नहीं पता कि द शील्ड रीयूनाइट होने वाली है लेकिन कैसे, तो ये रही वीडियो आपके सामने, इसे जल्दी क्लिक करो और देख लो। एंड मैं मिलता हूं आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। So until that time, this is Jay signing out.